ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर स्वागत है। कानपुर में समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने कोरोना से मृत लोगों को श्रद्धांजलि अर्पित की है। इसके लिए पार्टी के पदाधिकारियों ने कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करते हुए एक कार्यक्रम का आयोजन किया और महात्मा गांधी की प्रतिमा पर मोमबत्ती जलाकर कार्यक्रम को संपन्न कराया। तो तस्वीरें आप देख पा रहे हैं जहां पर श्रद्धांजलि अर्पित की गई है जो कोरोना से लोग मरे हैं उनके प्रति समाजवादी पार्टी की तरफ से और कोरोना से मरे हुए लोगों को श्रद्धांजलि अर्पित की गई है समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं की तरफ से। ये कार्यक्रम का आयोजन जिसकी तस्वीर आप देख पा रहे हैं। कौशाम्बी के चायल विधानसभा के विधायक संजय गुप्ता ने अपने क्षेत्र का औचक निरीक्षण किया। इस दौरान विधायक ने नवनिर्मित सड़कों का जायजा लिया है और लापरवाही बरतने वालों पर जमकर उनकी क्लास लगाई है। साथ ही उन्होंने लोगों की समस्याओं को भी सुना है और बीते दिन आगजनी की जो घटना हुई थी उसमें पीड़ित एक व्यक्ति को ग्यारह हजार रुपए की सहायता प्रदान की है। बुलंदशहर के बहलीमपुरा क्षेत्र में युवती की मौत पर उनके परिजनों ने ससुराल वालों पर हत्या का आरोप लगाया। परिजनों ने बताया कि कई दिनों से विवाद चल रहा था और ससुराल वाले लड़की को परेशान कर रहे थे। परिजनों का दावा है कि दहेज की वजह से ही उनकी बेटी की हत्या की गई है। पीड़ित परिवार की शिकायत पर पुलिस ने एक्शन लेते हुए आरोपी पति को गिरफ्तार भी कर लिया है। तो युवती की मौत पर परिजनों ने हंगामा किया है। हालांकि जो व्यक्ति है उसे गिरफ्तार भी कर लिया गया है पुलिस की तरफ से। शिकायत के बाद में यह एक्शन लिया गया है पुलिस की तरफ से और बुलंदशहर का ये मामला है। युवती की मौत पर परिजनों ने जमकर हंगामा किया है। अलीगढ़ जहरीली शराब कांड के बाद में बस्ती में प्रशासन अलर्ट पर है। इसी कड़ी में जिला प्रशासन ने शराब की दुकानों का निरीक्षण किया। एसडीएम हरैया सुखबीर सिंह और सीओ मौके पर मौजूद रहे। निरीक्षण के दौरान शराब की दुकानों पर गहनता से जांच पड़ताल की गई। जिले के जो तहसीलें हैं उनमें सघन चेकिंग अभियान चलाया गया है। तो जो अलीगढ़ में घटना हुई है उसके बाद में उत्तर प्रदेश के जो तमाम जिले हैं उनमें अब शराब को लेकर जांच पड़ताल की जा रही है और इसी कड़ी में बस्ती में भी शराब की दुकानों पर जांच पड़ताल की गई है। प्रशासन पूरी तरीके से अलर्ट नजर आ रहा है और किसी भी तरह से जहरीली शराब आम जनता तक न परोसी जाए, इसको लेकर अब चेतना लौटती हुई प्रशासन की नजर आ रही है। अलीगढ़ में जहरीली शराब कांड के बाद में बदायूं में भी पुलिस अलर्ट पर है। एसएसपी संकल्प शर्मा के निर्देशन में सिटी मजिस्ट्रेट और सीओ सिटी ने शराब के ठेकों पर चेकिंग अभियान चलाया। शहरी इलाकों के साथ साथ ग्रामीण इलाकों में भी चेकिंग अभियान चलाया गया। पुलिस का कहना है कि शराब की दुकानों पर चेकिंग आगे भी जारी रहेगी।
बदायूं में वाटर सप्लाई की मेन लाइन फटने से शहर में पानी की सप्लाई बंद हो गई, जिससे लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ा। आपको बता दें कि पिछले दो दिनों से शहर की वाटर सप्लाई बंद पड़ी है, जिसके बाद नगर पालिका ने पानी की टैंकरों द्वारा लोगों तक पानी सप्लाई पहुंचाया है। वहीं पर नगर पालिका अध्यक्ष ने लोगों को आवश्यक आश्वासन देते हुए कहा है कि जल्द ही शहर में पानी की व्यवस्था करवाई जाएगी।
देखिए, पानी की समस्या वहाँ से आई, एक मेन लाइन जो पानी की सप्लाई थी, जो पूरे कस्बे में सप्लाई का कार्य चल रहा था, उसमें कुछ अंडरग्राउंड कार्य किसी कार्यदायक संस्था का चल रहा था। उस अंडरग्राउंड फिटिंग में वो मेन लाइन बस्ट हो गई और चूंकि वो मेन लाइन थी तो इसलिए पानी की समस्या का कारण सामने आ रहा है। और मैंने कल रात्रि में भ्रमण किया था और उस मौके, मौके पर जाकर मुआयना किया तो नगर पालिका में करीब छः टैंकर मेरे पास जल के थे, तो मैंने तत्काल ईओ को निर्देश दिया है और उनको कहा है कि जहाँ जहाँ पानी की समस्या ज़्यादा गरीब बस्तियों में और जहाँ सप्लाई थी वहाँ लोग बहुत परेशान परेशानी का कारण बना हुआ है, तो मैंने तत्काल उनको जल की व्यवस्था पूरे दिन सप्लाई जारी रहेगी।
अलीगढ़ के शराब कांड ने हर किसी के दिल को दहला दिया। परिजन पोस्टमार्टम हाउस पर खड़े हुए हैं, लेकिन पोस्टमार्टम होने के बाद भी डॉक्टर व कर्मचारी वहां पर मौजूद नहीं है। इस वजह से परिजनों में नाराजगी साफ तौर से देखी जा रही है। परिजनों ने साफ तौर पर जिला प्रशासन पर लापरवाही का आरोप लगाया। पीड़ित परिवार का कहना है कि पोस्टमार्टम हाउस का बहुत बुरा हाल है, जमीन पर शव रखे हुए हैं, कोई उनकी सुध नहीं लेने वाला है, ना ही कोई डॉक्टर या कर्मचारी वहां पर पोस्टमार्टम हाउस में मौजूद ही है। अब परिवार वालों का यह सवाल है कि लापरवाही के लिए जिम्मेदार कौन है। औरैया में गांव के बाहर एक व्यक्ति का शव पेड़ से लटकता हुआ मिला। शव को देखने के बाद में स्थानीय लोगों ने पुलिस को सूचना दी। सूचना पर पहुंची पुलिस ने घटनास्थल की घेराबंदी की है। शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। साथ ही पुलिस ने जानकारी देते हुए बताया कि मृतक वन विभाग में संविदा कर्मी था। मृतक के परिजनों को भी पुलिस ने सूचना दी है। फिलहाल पुलिस की कार्रवाई जारी है। जांच के बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी। और इन्हीं खबरों के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।